जिसकी BSP कड़े सब्दों में निंदा भी करती हैं और ऐसी शर्ते केवल BSP के ही विरुद्ध क्यूं ये भी सोचने की बात है और इस मामले में केवल जाति गद्धुएस वे राजनितिक स्वार्थ के कारण ही सरकारी मशीनरी का गोर दूरुपयोग करते हुए कल कासगंज के कार्य करम के बाद बहां BSP के जिला पदा अदिकारी वे ब्रह्मन समाज के भी कुछ सम्मानित लोगों के खलाफ जवरदस्तिक के दर्ज कर लिए गए हैं ऐसा वहां के लोगों का ये मानना है कहना भी है ताकि पार्टी के लोगों को ड्राया वे ठंडा किया जा सके बलकि ऐसा करके इसमें लेकिन ऐसा करके इन में BJP के विरुद और जादा गुसा वे BSP के प्रती और जादा जोस पैदा हो गया है वैसे भी यहां ब्रह्मन समाजी नहीं बलकि पूरा देश देख रहा है कि कि किसी भी चुनाव वे कारे करम आदी में BJP के नेताओं मंत्रियों कहीं भी कोरोना नियमों की कोई पावंदी नहीं है और उन्हें हर प्रकार के कारे करम में कोरोना नियमों के उलंगन वे उनकी धज्या उड़ाने की भी पूरी छूट है लेकिन इस मामले में विपक्ष की पार्टियों के लिए इनके नियम दूसरे हैं जो हमें यहां लगता है कि इन्होंने जातिगत दुवेश वे अपने राजनितिक स्वार्थ में यहां कोरोना नियमों का भी पूरे तोर से राजनितिक करन कर दिया है जो यह अतिनिंदनिय भी है इसके साथ ही यहां मैं सभी को यह भी आगा करना चाहती हूं कि बीएस्पी के परबुद वर का ये कार्वा ना तो अब रुखने वाला है और ना ही जुकने वाला है बलकि हर परकार की सरकारी अर्चनों परताजना शोशन वे विरोध आधी का अब ये दलीतों की तरह डटकर सामना करते हूए लगातार आगे बढ़ता ही रहेगा इतना ही नहीं बलकि परबुद का ये परदेश व्यापी कारे करम यूपी सरकार की इस परकार की नई जातिवादी वे द्वेस्पूंट कारवायादी का सामना करते हुए ना केवल आगे लगातार जारी रहेगा बलकि इसके सरूप को और ज्यादा विस्तार परदान करने के लिए अब इसे गाम गाम वे घर घर तक ले जाने की ब्रहमन समाज से खास अपील भी करेगा और इसका सईव जोड़दार जबाब भाजपा को आगामी यूपी विधान सबाम चुनाव में जरूर देगा और आप तो यूपी भाजपा सरकार की इस परकार की घोड़ द्वेस्पूंट कारवाईयों से समाज को भी पूरा यकीन हो गया विश्वास हो गया है कि बीजपी दलितों पिछडों वे अकलियतों की तरह अब ब्रहमन समाज को भी अपने आत्मसमान वे स्वावी मान के साथ इने जीने नहीं देना चाहती है ऐसा अब आम चर्चा है ब्रहमन समाज में अब ये भी झाल झाल